हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। आज आपका स्वागत है हमारे एक नए यूट्यूब वीडियो में, जिसमें कि हम बात करेंगे UPSSSC PET 2022 की आंसर की के बारे में। जैसा कि बहुत से अभ्यर्थी हैं जिनका exam 15 अक्टूबर को लगा था, हम उसी की आंसर की लेके आए हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो 15 अक्टूबर को पेपर हुआ है सेकेंड शिफ्ट, उसमें full questions 1 to 100 questions, मतलब आज हम आपको बताने जा रहे हैं 1 टू 100 क्वेश्चंस के बारे में। एक से लेकर 100 क्वेश्चंस तक हर एक क्वेश्चन का हम आपको आज आंसर बताएंगे, कोई भी आपका डाउट नहीं रह जाएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए बहुत रहेगी, क्योंकि इसमें हम आज बात करेंगे 1 टू 100 क्वेश्चंस के बारे में। 15 अक्टूबर को जो पेपर हुआ था सेकंड शिफ्ट UPSSSC का, ठीक है। तो ये इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी कि आपको ये ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना चाहिए। और हम आपसे ये नहीं कहेंगे कि आप इसे लाइक करिए या सब्सक्राइब करिए। अगर आपको लास्ट में ये लगे कि हाँ वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक करिएगा, ठीक है। तब तक आप इसे शेयर ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ पे बताने जा रहे हैं आपको 1 से लेकर 100 क्वेश्चंस के बारे में आंसर सारे, ठीक है। हमने इस क्वेश्चन पेपर पे काफ़ी एनालाइज किया है और काफ़ी एनालाइज करने के बाद हमने आपके 1 से लेकर 100 क्वेश्चंस तक के जितने भी जवाब हैं, आंसर सही हैं, हमने टोटल सही आंसर्स को निकाला है और वही आज हम आपको बताने जा रहे हैं। तो आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Upcoming Exam Updates में, जिसमें कि हम आपको ऐसी ही वीडियो बता, बताते रहते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वन बाय वन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, 1 टू 100 क्वेश्चंस के आंसर को जानते हैं। बस आप हमारी वीडियो में लगातार बने रहिएगा, इसकी बिल्कुल ना करिएगा, क्योंकि जो क्वेश्चंस है 1 टू 100 क्वेश्चंस हो सकता है सीरीज़ नंबर में ऊपर नीचे हो सकते हैं, क्योंकि मेरा जैसे कि 70 नंबर का क्वेश्चन शायद आपके में 40 नंबर पे वही क्वेश्चन हो, ठीक है। लेकिन 15 अक्टूबर को जो पेपर हुआ है सेकंड शिफ्ट के, उसका जो क्वेश्चंस हैं वो टोटल सेम क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं 1 से लेके 100 क्वेश्चंस के आंसर्स को। पूरा पेपर एनालाइज किया है, काफ़ी हमने मेहनत की है इस वीडियो पे, इसीलिए हम इतना कॉन्फिडेंट से आपसे ये कह रहे हैं कि आप पूरी वीडियो वॉच करिए, आपको एक एक प्रश्न का आंसर पता चल जाएगा। फिर आपको लगे कि हाँ वीडियो अच्छी लगी है तो आप लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। तब तक आप प्लीज़ शेयर कर लीजिए, क्योंकि बहुत से बच्चों ने पेपर दिया है तो उन्हें भी इन क्वेश्चंस के जवाब पता चले, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये जो क्वेश्चन पेपर है इसकी हमने पिक क्लिक की है, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस को हमने क्लिक किया है। ये 15 अक्टूबर का पेपर है, सेकंड शिफ्ट का, ठीक है, क्वेश्चन पेपर है। तो इसमें जो पहला क्वेश्चन दिया गया था, जैसा कि यहाँ पे आप रीड करेंगे, मैथ का ही पहला क्वेश्चन था, ठीक है। अंडर रूट में जो था nine minus four under root five, तो इसके आंसर्स जैसे कि ये क्वेश्चन नंबर जो है, शायद मेरा जो क्वेश्चन नंबर ये वन आपका शायद वन पे ना हो, वन पे ना हो के शायद आपका क्वेश्चन नंबर कुछ अलग हो, क्योंकि सीरीज़ चेंज हो सकती है, ठीक है। तो आप ये देख लीजिएगा कि ये आपका क्वेश्चन कहाँ पे है, ठीक है। ये आप क्वेश्चन देखिएगा, इसका जो आंसर रहेगा यहाँ पे आपको हम बता दें, इसका आंसर जो है वो रहेगा अंडर रूट फाइव माइनस टू, इसका राइट आंसर ये है। सेकेंड नंबर की क्वेश्चन की बात करें, इसमें एवरेज निकालना था। जैसे लिखा है कि तीन सौ अठारह कॉमा एक सौ पच्चीस, पैंतालीस, एक सौ बीस और एक सौ दो का औसत क्या है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी, ठीक है, राइट आंसर इसका डी है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें तो इसमें लिखा है स्थावर का विलोम शब्द है, ठीक है। तो अगर हम लोग थर्ड क्वेश्चन की बात करें, इसमें लिखा है स्थावर का विलोम शब्द है, स्थावर का विलोम शब्द है जंगम, ठीक है, इसका राइट आंसर ये है। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, बिल्ली को पहले ही दिन मारना चाहिए का अर्थ है, तो बिल्ली को पहले ही दिन मारना चाहिए, इसका अर्थ क्या होगा? जो इसका अर्थ रहेगा, जैसे इसका आंसर रहेगा बी, इसका राइट आंसर बी है। भय का समन शुरू में ही कर देना चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, इसमें लिखा है स्वल्प का संधि विच्छेद क्या होगा, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो होगा सी, सु प्लस अल्प, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सी सिक्स की बात करें तो इसमें लिखा है इति, इति का सही अर्थ भेद है, ठीक है। तो इसका सही अर्थ भेद जो रहेगा वो रहेगा समाप्ति विघ्न, क्वेश्चन ऑप्शन नंबर बी इसका राइट है, ठीक है। वही क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, ईश्वर में विश्वास रखने वाला इस शब्द समूह के लिए एक शब्द बताइए। तो ईश्वर में विश्वास रखने वाला जो शब्द, एक शब्द बताना है, उसका आंसर होगा डी, ठीक है, इसका ऑप्शन राइट डी है, आस्तिक, ठीक है। वहीं अब बात करें क्वेश्चन नंबर एट की, तो यहाँ पे ये पैराग्राफ दिया गया था पूरा, जैसा कि ये आपकी सीरीज में शायद क्वेश्चन नंबर आगे पीछे हो तो ये आप देख लीजिएगा आपकी ये प्रश्न जो है किस क्वेश्चन नंबर से मैच कर रहा है, ठीक है। तो ये यहाँ पे पैराग्राफ दिया गया था जो कि रीड करना था पूरा। रीड करने के बाद इसमें ये यहाँ पे क्वेश्चंस दिए गए थे, ठीक है, उस क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना था। जैसा पहला लिखा है क्वेश्चन नंबर एट में, according to the passage what do school children gift their teachers, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए, थैंक यू कार्ड्स। ठीक है, इसका राइट ऑप्शन ए है। वही बात करें क्वेश्चन नंबर 9 की, according to the passage is Valentine's Day official a holiday. तो इसका राइट आंसर रहेगा ए, नो, ये ऑफिशियल हॉलीडे नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 की बात करें, देखेंगे choose the correct synonym of tame. Tame का जो करेक्ट सिनोनिम होगा वो क्या होगा? तो इसका आंसर जो रहेगा राइट ऑप्शन है बी। ठीक है, डोसिल, राइट ऑप्शन बी है। ठीक है, उसके बाद आप देखेंगे question number 11, choose the correct antonym of rapid. Rapid का जो करेक्ट एंटोनिम रहेगा वो रहेगा टार्डी। ठीक है, तो आप इसे क्लिक कर लीजिएगा। उसके बाद आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 में देखिए लिखा है give one word substitute for the following. ठीक है, तो ये आप रीड करते रहिएगा, देखते रहिएगा कि ये आपका जैसे ये क्वेश्चन जो है ये आपके पेपर में, ठीक है, कौन सा सीरियल नंबर पे आता है, क्योंकि क्वेश्चन सारे सेम हैं, बस हो सकता है आगे पीछे हो सकते हैं, तो क्वेश्चन सेम है, तो आप यहाँ से आंसर पिक कर सकते हैं और अपने क्वेश्चन पेपर में मार्क कर सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 12 देखेंगे तो उसमें लिखा है कि one word substitute for the following, one word is indifferent to pleasure और पेन। तो इसका राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा बी। इसका राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा बी। ठीक है, वही बात करें अब क्वेश्चन नंबर 13 की। यहाँ पे जैसे आप रीड करेंगे लिखा है कि एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए ए ने अपने दोस्त बी से कहा, वह मेरी माँ के पिता की इकलौती बेटी है। ए फोटोग्राफर वाले व्यक्ति से किस प्रकार संबंधित है? ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा 13 का राइट आंसर जो है वो डी, बेटा। ठीक है, उसके बाद लिखा है क्वेश्चन नंबर 14 पे पहुंचे, दोनों कथनों को पढ़ें और तय करें कि निम्नलिखित, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर विकल्प इन दोनों कथनों के बीच संबंध को सही ढंग से दर्शाता है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 14 का जो राइट आंसर है वो है ए। कथन ए, कथन सेकंड मतलब कथन 2 कारण है और कथन 1 इसका प्रभाव, ये इसका राइट आंसर है। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को सारे प्रश्न के सही सही जवाब मिल जाएंगे और आप अपना पेपर मैच कर सकेंगे। और ये भी उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को पेपर भी अच्छा हुआ हो, क्योंकि अभी भी UPSSSC PET के exam चल रहे हैं। ठीक है, तो जो आगे भी लिस्ट आएगी, जो पेपर ये हो रहे हैं, तो सेकेंड शिफ्ट है या 16 अक्टूबर या 17 अक्टूबर, हर दिन के exam सेट को हम एनालाइज करके वीडियो आपके लिए बनाएंगे। आप उस वीडियो को भी देख के अपने सारे क्वेश्चंस के जवाब को जान सकेंगे। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर 15 की बात करें। यहाँ पे लिखा है, भारत गौरव पर्यटक ट्रेन को जून 2022 में रामायण सर्किट के हिस्से के रूप में भारत और यहाँ पे लिखा है डैश के बीच हरी झंडी दिखाकर रवाना किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर 15 का अगर जो राइट आंसर देखेंगे आप देखेंगे बी, नेपाल। ठीक है, इसका आंसर जो राइट है वो नेपाल, इसका राइट आंसर है। ठीक है, वही बात करें अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर 16 की, तो आप लोग देखेंगे भारत ने दोनों देशों के बीच मजबूत और दीर्घकालिक साझेदारी के निर्माण के लिए चल रहे प्रयासों के तहत निम्नलिखित में से किस देश को पचहत्तर एम्बुलेंस, 75 एम्बुलेंस और 17 स्कूल बसें उपहार में दी। तो 16, क्वेश्चन नंबर 16 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, ठीक है, नेपाल। उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो अच्छी लग रही होगी और जितने भी क्वेश्चंस बता रहे हैं आप लोगों को समझ में आ रहे होंगे। आप अपने क्वेश्चन पेपर में मैच कर लेंगे आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा रहेगा, ठीक है, क्योंकि कुछ सीरियस नंबर जो है वो ऊपर नीचे होगी, क्योंकि वो सफल करके दिए जाते हैं, सफलिंग फॉर्म में होते हैं क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवनटीन को अगर देखें हम लोग तो यहाँ पे ये बताया गया है कि निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से असंगत का चयन कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 17 का जो राइट आंसर है वो है 301, ठीक है, इसका राइट आंसर है 301, ऑप्शन नंबर ए। फिर वही बात करें क्वेश्चन नंबर 18 की। क्वेश्चन नंबर 18 में लिखा है कि 1 जनवरी 2006 को रविवार था, 1 जनवरी 2010 को सप्ताह कौन सा दिन था? दिन के बारे में पूछा गया तो आपको हम बता दें इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, शुक्रवार, शुक्रवार, ठीक है। वही बात करें अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर 19 की, तो आप लोग देखेंगे कि यदि किसी निश्चित भाषा में एक्टिव को E D U J W A के रूप में कोडित किया जाता है तो उस कोड में इफेक्ट को कैसे कोडित किया जाएगा, ठीक है। तो हम देखेंगे इसका 19 का जो क्वेश्चन नंबर है इसका राइट ऑप्शन जो रहेगा, इसका राइट ऑप्शन बी है, ठीक है, राइट ऑप्शन बी है, T G G F D E, इसका right, right answer option number B है 19 का, ठीक है। तो वही बात करें हम लोग क्वेश्चन नंबर 20 की, तो आप लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर 20 हम आपको 1 से लेके 100 तक हर एक प्रश्न का आंसर आपको बताएंगे, ठीक है। बस आप हमारी वीडियो में लगातार बने रहिएगा और स्किप बिल्कुल ना करिएगा। हो सके तो शेयर ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि बहुत से बच्चे हैं जिन्होंने पेपर दिए हैं तो वो भी इन क्वेश्चंस के आंसर्स को जानना चाहते हैं। तो आपके शेयर करने से उन विद्यार्थियों को इन आंसर्स के बारे में पता चल जाएगा, वो भी आपको thank you बोलेंगे। तो इसलिए प्लीज़ शेयर कर लीजिए। काफ़ी एनालाइज किया है वीडियो, ये मेहनत से बनानी पड़ रही बड़ी है, ठीक है।
सॉरी <laughs> थोड़ा इधर उधर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पढ़ें, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने पाँच हजार रुपये की काशी यात्रा सब्सिडी योजना शुरू की? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा बी, कर्नाटक ने। ठीक है, उसके बाद बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की, जून 2022 में भारत ने निम्नलिखित में से किस देश के साथ कॉमनवेल्थ डिप्लोमेटिक एकेडमी प्रोग्राम की घोषणा की? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा बी, यूके। ठीक है, यूके ने जो थी इसमें उसने ये घोषणा की थी। फिर वही बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की, तो यहाँ पे आप देखेंगे डैश दिया गया है, ठीक है, खाली जगह है। कंपनी ने आईएएफ के हेलीकॉप्टरों के लिए एडीएस की आपूर्ति हेतु एक बेलारूसी कंपनी और उसकी सहायता कंपनी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा, अगर हम देखें यहाँ पे कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ए। ठीक है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, इसका राइट ऑप्शन क्या होगा? भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। तो ये आप मैच कर लीजिएगा। वही बात करें अगर हम लोग ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन नंबर की, तो यहाँ पे आप ये देखेंगे निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य ने नारी को नमन नाम से एक नई योजना शुरू की है? ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट ऑप्शन होगा बी। ठीक है, हिमाचल प्रदेश ने। ठीक है, उसके बाद बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की, शायद वीडियो थोड़ी सी हल्की टाइम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन आपको हम एक एक क्वेश्चंस का जवाब जरूर बताएंगे। उम्मीद करेंगे कि आपको सारे क्वेश्चंस आपके क्लियर हो जाएं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की अगर बात करें, थोड़ा जल्दी जल्दी कर रहे हैं, चलो अच्छा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की बात करें तो इसमें लिखा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निम्नलिखित में से किस जिले में डॉक्टर संपूर्णानंद स्पोर्ट्स स्टेडियम में एक कार्यक्रम में एक हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए की योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का जो राइट आंसर होगा वो होगा क्वेश्चन नंबर ऑप्शन डी। ठीक है, क्या होगा? ऑप्शन डी। सॉरी टिक नहीं लग रहा, ऑप्शन डी। हम्म, अब ठीक है, ऑप्शन डी। ठीक है, वो थोड़ा उधर टिक नहीं लग रहा था इसीलिए हमने दोबारा से क्लिक किया, ऑप्शन डी होगा। ठीक है, वाराणसी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का। ठीक है, उसके बाद बात करेंगे ट्वेंटी फाइव की, तो देखेंगे किस संस्थान ने इंडियाज किस संस्थान ने India's booming gig and platform economy शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की? क्वेश्चन नंबर 25 का जो आंसर होगा वो होगा ए, ठीक है, नीति आयोग ने। ठीक है, जल्दी जल्दी टिक लगा रहा है जिससे आपको जल्दी जल्दी क्वेश्चंस के आंसर पता चल सकें। क्वेश्चन नंबर 26 अगर रीड करेंगे तो आप लोग देखेंगे निम्नलिखित में से कौन सी राज्य सरकार सिंगल एंट्री मल्टीपल एग्जिट के विचार पर एक एजुकेशन टाउनशिप बनाने की योजना बना रही है। तो क्वेश्चन नंबर अगर हम लोग ये देखें कि 26 का आंसर जो रहेगा वो रहेगा ए, उत्तर प्रदेश। ठीक है, उसके बाद बात करें हम लोग क्वेश्चन नंबर 27 पे, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत का सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। तो सबसे छोटा जो केंद्र शासित प्रदेश है वो हमारा है कुछ ऑप्शन नंबर सी राइट, इसका आंसर सही है, लक्षद्वीप। ठीक है, लक्षद्वीप इसका राइट आंसर है। उसके बाद बात करें हम लोग क्वेश्चन नंबर 28 की, छात्र परिस्थिति की के लिए छात्र परिस्थिति के लिए एक नया डिजिटल प्लेटफॉर्म कैंपर पावर किस बैंक द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो डी है। ठीक है, आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा। ठीक है, ये इसका राइट आंसर है। वही बात करें क्वेश्चन नंबर 29 की, तो यहाँ पे बताया गया है कि भारत के कितने राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था जो कि बेसिक क्वेश्चन है, तो आप लोग ये इसका आंसर भी अपने आप बता सकते हैं। कुछ लोग कमेंट करके भी बताइए प्लीज़, क्योंकि इतने क्वेश्चंस हैं, आप लोगों को पहले अगर माइंड में आंसर आ रहा है तो आप लोग जरूर बताइए। तो इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो बी होगा। ठीक है, 5। वही बात करें क्वेश्चन नंबर 30 की कि निम्नलिखित में से पोलैंड की राष्ट्रीय मुद्रा क्या है? तो ऑप्शन नंबर जो इसका क्वेश्चन नंबर 30 है, इसका जो ऑप्शन राइट होगा वो होगा ए, क्या होगी? ज्योटी। ठीक है, इसकी राष्ट्रीय मुद्रा है। वही बात करें अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर आप 31 की, तो देखेंगे यहाँ पे खाली डैश दिया गया, खाली जगह दी गई है। ठीक है, उत्तर प्रदेश के एक लोकप्रिय शास्त्रीय नृत्य है, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा बी, कथक। ठीक है, वहीं अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 32 की, निम्नलिखित में से किसके पास लोकसभा सत्र को स्थगित करने की शक्ति है? तो क्वेश्चन नंबर 32 का जो राइट आंसर होगा वो होगा बी। ठीक है, भारत के जो राष्ट्रपति हैं उनके पास ये पावर होती है। क्वेश्चन नंबर 33 की बात करें, अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं, सॉरी, अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर 33 का जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, 2 अक्टूबर को। ठीक है, क्योंकि आप भी जानते हैं गांधी जयंती होती है, गांधी जी वैसे भी जो हमारे थे वो अहिंसा के पुजारी थे, इसलिए। क्वेश्चन नंबर 34 की बात करें अगर हम लोग, तो देखेंगे वास्को डी गामा का मकबरा दफन स्थान भारत के निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो होगा ए, कोची केरल में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 35 की बात करें अब, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं 35, यहाँ पे लिखा है क्वेश्चन नंबर 35 में कि थॉमस कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित हैं। तो इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइए। इसका जो राइट ऑप्शन रहेगा वो रहेगा बी, ठीक है, बैडमिंटन से। वहीं बात करें अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर 36 की, तो यहाँ पे आप देखेंगे लिखा है प्रसिद्ध पुस्तक विंग्स ऑफ फायर किसकी आत्मकथा है। तो आप लोग इसका बता सकते हैं, जो इसकी आत्मकथा जो इनकी है वो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट ऑप्शन है, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम की, ठीक है, उनकी ये आत्मकथा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्टी सेवन देखेंगे हम लोग, लिखा है कि ग्लोबल वार्मिंग का अपेक्षित परिणाम है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा 37 का जो राइट आंसर होगा वो होगा डी, ये सभी तटीय रेखा में परिवर्तन, समुद्र के स्तर में वृद्धि, फसल पैटर्न में परिवर्तन, ये सब कुछ इसमें आता है। तो इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो डी होगा, ठीक है, ये सभी, ये, ठीक है, राइट ऑप्शन। उसके बाद करें हम लोग बात 37 के बाद 38 की, तो ये पैराग्राफ दिया गया था जो कि आप लोगों को रीड करना था पूरा, ठीक है। रीड करने के बाद ये पूरा जितना रीड कर लेंगे उसके बाद ये इसके क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो हम आपको डायरेक्ट क्वेश्चंस बताते हैं। इसमें लिखा है क्वेश्चन नंबर 38 पे कि आजकल के पढ़े लिखे नव युवक विदेश क्यों जाते हैं, सर्वाधिक सबल तर्क कौन सा लगता है। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा, राइट आंसर जो है वो रहेगा 38 का बी, ठीक है। माँ बाप का सपना पूरा करने, सुख चैन की ज़िंदगी बसर करने तथा समाज में प्रतिष्ठि, प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ये होगा, ठीक है, ऑप्शन बी। उसके बाद अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 39 की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा है क्वेश्चन नंबर 39, ठीक है, इस प्रकार के व्यवहार से वे हमारे साथ कैसे रह पाएंगे, यहाँ ऐसे कौन से व्यवहार की ओर संकेत है जिससे उनकी संतान उन्हें अपने साथ नहीं रख पाती है। ठीक है, तो ये पूरा पैराग्राफ दिया गया था, उसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन पूछेंगे। तो इसका 39 का जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, बच्चों के परिवार के सदस्यों, पत्नी और उनके बच्चों के रहन सहन, खान पान, पहनावे और चाल चलन पर ऐतराज और कटाक्ष करते होंगे। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या होगा, ये, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। वही क्वेश्चन नंबर अगर 40 की बात करें हम लोग, तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे लिखा है विदेश में जा बसे बच्चों के व्यवहार परिवर्तन के लिए कौन दोषी है? अनुच्छेद को ध्यान में रखते हुए सर्वाधिक प्रबल तर्क को चुनिए। तो क्वेश्चन नंबर 40 का जो राइट ऑप्शन है वो है डी, ठीक है, अधूरे संस्कार, ठीक है। उसके बाद 41 की बात करें, इसमें लिखा है कि विदेश में जा बसे बच्चों के माँ बाप अपने द्वारा भोगे जाने वाले कष्टों और दुश्चिंता दुश्चिंताओं की चर्चा किसी से क्यों नहीं करते हैं? तो 41 का राइट ऑप्शन जो है वो होगा बी, ठीक है, जग हसाई से बचने के लिए, मतलब उनका मजाक समाज में ना बने इसलिए वो नहीं करते हैं, ठीक है। वही अगर क्वेश्चन नंबर 42 की बात करें, हम लोग देखेंगे बच्चों की शिकायत है कि माँ बाप पत्नी और बच्चों के साथ एडजस्ट नहीं करते हैं और अपनी पुराने ज़माने की चीज़ों को यहाँ थोपना चाहते हैं, इसके लिए कौन सही में दोषी है? तो इसका जो 42 का राइट ऑप्शन है वो है सी, ठीक है। दो पीढ़ियों का अंतराल, जानते हैं आप कि आजकल मॉडर्न ज़माना चल रहा है, तो जाहिर सी बात है जो नई पीढ़ी है ये पुराने ज़माने की चीज़ें नहीं पसंद करती है, इसी के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन हैं। उसके बाद ये क्वेश्चन दिए गए 43 से लेके 47 तक के जितने भी क्वेश्चंस आएंगे वो इस पैराग्राफ के अकॉर्डिंग होंगे। तो आपने पूरा पैराग्राफ रीड किया होगा, ठीक है। तो हम आपको डायरेक्ट आंसर्स बताते हैं। क्वेश्चन नंबर 43 पे अगर हम लोग चलेंगे तो देखेंगे कि लिखा है, आज के बुजुर्गों के लिए बदलते समय की कौन सी सर्वोचित मांग है जिससे वे चैन से अपना बुढ़ापा काट सकें? तो इसका जो राइट आंसर है 43 का, वो यहाँ पे आपको हम बता दें, इसका राइट आंसर सी है। बुजुर्ग बुढ़ापे के लिए कुछ अर्जित करके रखें हैं और अगली पीढ़ी के सदस्यों पर बोझ बने और अपनी राय थोपें, ठीक है। तो 43 का जो राइट आंसर ऑप्शन है वो है सी, ठीक है। वही बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 44 की, तो यहाँ पे लिखा है कौन से माँ बाप अपने ही घर में दीनहीन से होकर बच्चों का मुंह नहीं ताकते हैं? तो 44 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा सी, ठीक है। जो माता पिता बदलते समय के साथ अपने आप को बदल लेते हैं और बहु बेटों और उनके परिवार को उचित सम्मान देते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ये होगा, ठीक है। थोड़ा जल्दी जल्दी बताने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, जिससे आपका समय भी ज़्यादा बर्बाद ना हो, बस आपको सारे क्वेश्चंस के जवाब भी पता चल जाएँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 45 अगर हम लोग रीड करेंगे, लिखा माता पिता द्वारा व्यापार सॉरी प्यार दुलार एवं समस्त संसाधनों के दिए जाने के बावजूद आज की युवा पीढ़ी से वह आत्मीयता गायब है जो पुरानी पीढ़ी तक विद्यमान थी, इसका सबसे उचित कारण क्या है? तो इसका सही सबसे उचित कारण बताना है। तो इसका जो क्वेश्चन नंबर 45 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा डी, ठीक है।
क्या होगा? डी, ये इसका राइट आंसर है। पीढ़ियों के अंतरण के कारण जीवन मूल्यों के बदलते से युवा पीढ़ी दूरदर्शी और असहनशील होती जा रही है और उसकी ग्रहणशीलता कम होती जा रही है। इसका ये राइट आंसर है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 45 हो गया। इसके बाद हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की। यहाँ पे लिखा है, संतान के साथ रहने की इच्छा होते हुए भी कई माँ बाप के अकेले रहने का कारण कौन सा है, सबसे सबल तर्क कौन सा है? तो इसमें जो इसका क्वेश्चन नंबर 46 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा बी। ठीक है, माँ बाप का माँ बाप का संतान और उसके परिवार के प्रति रूखा व्यवहार, वाणी का असंयम और बहु बेटों की जिंदगी में ज़्यादा दखलंदाजी। इसका राइट आंसर क्या होगा? ये होगा क्वेश्चन ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन क्या है? बी। 47 की बात करें, कौन से बच्चे अपने माता पिता को वृद्धाश्रम में भेज देने की बात करते हैं? तो 47 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा ए। ठीक है, जो बच्चे संस्कारहीन और अविवेकी हैं और जो अपने भविष्य को नहीं देख पाते हैं, तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ये। ठीक है, 47 का ये हो गया। उसके बाद बात करते हैं 48 की। देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चंस दिए गए हैं 48 से लेके 52 तक, इसके अकॉर्डिंग पूछे जाएंगे, इस टेबल के अकॉर्डिंग। तो 48 का जो क्वेश्चन नंबर है आप यहाँ पे रीड कर सकेंगे। जैसा कि आप ये देख सकते हैं, किस जिले के लिए विगत वर्षों में चयनित उम्मीदवारों की औसत संख्या न्यूनतम है? तो 48 का जो राइट ऑप्शन है वो है डी। ठीक है, जिला ई। इस टेबल के अकॉर्डिंग पूछे जा रहे हैं, ये आप लोग देख लीजिएगा पूरी टेबल। ठीक है, तो ये ठीक है, इस टेबल के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चंस हैं सारे। उसके बाद हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 49 की, तो यहाँ पे लिखा है कि जिला सी से चयनित उम्मीदवारों का प्रतिशत जिला सी से उत्तीर्ण उम्मीदवारों की तुलना में किस वर्ष में सबसे अधिक है? तो क्वेश्चन नंबर 49 का जो राइट ऑप्शन रहेगा वो रहेगा ए, 2012 में। ठीक है, फोर्टी फिफ्टी का बात करें अगर हम लोग, जिला डी से उत्तीर्ण जिला डी से उत्तीर्ण उम्मीदवारों का प्रतिशत जिला डी से उपस्थित होने वालों की तुलना में किस वर्ष में सबसे कम है? तो क्वेश्चन नंबर 50 का राइट ऑप्शन जो रहेगा वो ए, 2013। ठीक है, वही बात करें क्वेश्चन नंबर 51 की, तो यहाँ पे आप देख सकें हम लोग 50 क्वेश्चंस को क्रॉस कर चुके हैं, हम लोग 50 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर चुके हैं। अब बस 50 क्वेश्चंस और बचे हैं, इनके राइट ऑप्शंस को आपको हम जरूर बता दें। उसके बाद आप लोग वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर जो भी करना हो करिएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 50 की बात करें, वर्ष 2011 में किस जिले में उपस्थित उम्मीदवारों की तुलना में चयनित उम्मीदवारों का प्रतिशत सबसे अधिक था? तो क्वेश्चन नंबर 51 का जो राइट ऑप्शन है वो है सी, जिला ई का। ठीक है, उसके बाद बात करें हम लोग 52 की, क्वेश्चन नंबर 52 आप लोग रीड करिए। समाक्षाधीन, समीक्षाधीन अवधि के दौरान जिला ई से चयनित उम्मीदवारों की संख्या इस अवधि के दौरान जिला ए से चयनित उम्मीदवारों की संख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? तो इसमें प्रतिशत पूछा गया था, तो 52 का जो राइट ऑप्शन रहेगा वो रहेगा सी, ठीक है, 88.54%, ठीक है, ये इसका राइट ऑप्शन है। वही बात करें हम लोग 53 क्वेश्चंस की, 53 से लेके जो क्वेश्चन नंबर 57 तक जो आंसर्स दिए जाएंगे वो इस टेबल के अकॉर्डिंग दिए जाएंगे, ठीक है, तो ये आप लोग समझ लीजिएगा प्लीज़। उसके बाद हम लोग बात करते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर पे। 53 का आप लोग क्वेश्चन ही रीड कर सकेंगे कि लिखा है, मार्च में कंपनी पी और आर द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या का अप्रैल में उन्हीं कंपनियों द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या से अनुपात कितना है? तो 53 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी, ठीक है, 59 रेशियो 80, ठीक है, इसका आंसर ये है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 54 पे, ठीक है, <coughs> सॉरी क्वेश्चन नंबर 54, कंपनी इस द्वारा बेचे गए उत्पादों की संख्या में जनवरी से अप्रैल तक लगभग कितने प्रतिशत वृद्धि हुई? तो इसका राइट आंसर जो होगा 54 का, क्वेश्चन नंबर 54 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा क्वेश्चन ऑप्शन नंबर ए, 64.71%, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 55 पढ़ें। कंपनी टी द्वारा मार्च, अप्रैल और मई में बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या में से 32% माइल्ड स्टील से बने थे। मार्च, अप्रैल और मई में स्टोर टी द्वारा बेचे गए माइल्ड स्टील उत्पादों की कुल संख्या कितनी है? ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर रहेगा 55 का जो राइट ऑप्शन है वो रहेगा बी, ठीक है, एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस, ठीक है, इसका ये राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 56 पढ़ें कि फरवरी में कंपनी पी, एस और टी द्वारा बेचे गए उत्पादों की औसत संख्या कितनी है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा 56 का जो राइट आंसर है वो है सी, 118, ठीक है। तो आप लोग आंसर्स को जल्दी जल्दी मैच कर लीजिएगा प्लीज़, क्योंकि टाइम के अकॉर्डिंग काम करिए, ठीक है। आंसर आप लोग मैच करते रहिएगा, अगर कहीं पे डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट के माध्यम से। 57 कंपनी क्यू द्वारा जनवरी और मई में मिलाकर बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या और समान महीनों में कंपनी are द्वारा बेचे गए उत्पादों की कुल संख्या के बीच का अंतर कितना है? <coughs> तो क्वेश्चन नंबर 57 का जो राइट आंसर है वो है ए, ठीक है, 85, ठीक। वही बात करें अब लोग हम इसकी 58, क्वेश्चन नंबर 58 से जो 62 के आंसर्स दिए जाएंगे वो हम आपको बता दें वो इस ग्राफ के अकॉर्डिंग दिए जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर 58 हम लोग रीड करें।
यहाँ पे लिखा है कि कार्यक्रम में, कार्यक्रमों की तुलना में अनुसंधान पर लगभग कितना प्रतिशत अधिक खर्च किया गया है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो 58 का राइट आंसर क्या होगा, वो होगा ए, 86%। ठीक है, 86%। 59 की बात करें कि क्वेश्चन नंबर में लिखा है कि 59 में छात्रावास पर कुल खर्च का लगभग कितना प्रतिशत खर्च किया जाता है, तो 59 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी। ठीक है, डी मतलब 12.78, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा डी, ऑप्शन नंबर डी 12.78%। ठीक है, तो ये आप लोग देख लीजिएगा प्लीज़। 59 का आंसर जो राइट ऑप्शन है वो डी है। ठीक है, अब बात करें हम लोग 60 पे, हम लोग 60 क्वेश्चंस को 60 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर चुके हैं। यदि वर्ष के ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 2 लाख। ठीक है, राइट ऑप्शन इसका रहेगा 2 लाख। उसके बाद अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 61 की कि खेलों पर शिक्षा की तुलना में कितने प्रतिशत कम खर्च किया जाता है, तो यहाँ पर इसका जो क्वेश्चन नंबर 61 का जो राइट आंसर रहेगा, 61 का राइट आंसर जो रहेगा वो हम आपको बता दें, इसका ऑप्शन ए राइट रहेगा 35%। ठीक है, वही बात करें 62 क्वेश्चन नंबर 62 की, तो यहाँ पे लिखा है यदि वर्ष के दौरान खेलों पर खर्च की गई कुल राशि रुपए 1.8 करोड़ थी तो शिक्षा और अनुसंधान पर कुल खर्च की गई राशि थी। 62 का जो राइट ऑप्शन रहेगा वो हम आपको बता दें। देखिए इसमें थोड़ा डाउट था, इस क्वेश्चन को फाइंड करने में कुछ डाउट हुआ था, तो इसका राइट ऑप्शन जो है वो हम आपको लास्ट में बताएंगे वीडियो के, क्योंकि इसमें कुछ आपको हमें बताना होगा, उसके माध्यम से ही हम इसका आंसर आपको दे पाएंगे। ठीक है, इसमें कुछ डाउट थोड़ा हो रहा है। उसके बाद हम लोग बात करें 63 से 67 क्वेश्चंस तक, ये आपको ग्राफ दिया गया है, ग्राफ के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो हम लोग बात करें 63 क्वेश्चन नंबर की, तो यहाँ पे आप ये रीड करेंगे 2005 में दो कंपनियों के ए और बी की आय क्रमशः थ्री रेशियो फोर के अनुपात में थी। 2005 में उनके व्यय का क्रमशः अनुपात क्या था? तो क्वेश्चन नंबर 63 का जो राइट ऑप्शन है वो है ए। ठीक है, पैंतालीस रेशियो अड़सठ। ठीक है, 63 का ए। भाई अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 64 की, तो यहाँ पे आप रीड करेंगे क्वेश्चन नंबर 64 में लिखा है यदि 2005 में दो कंपनियों की आय दो कंपनियों की आय समान थी, ठीक है, तो 2005 में कंपनी ए के व्यय का कंपनी बी के व्यय से अनुपात क्या था? ठीक है, तो आपको इसका हम बता दें क्वेश्चन नंबर 64 का जो राइट ऑप्शन रहेगा वो है डी, फिफ्टीन रेशियो सेवनटीन, इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 65 की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं लिखा है यदि 2002 में कंपनी बी का व्यय बीस सॉरी दो सौ करोड़ था तो दो 2002 में आय क्या थी। ठीक है, देखिए कुछ गलतियाँ हो जाती हैं बताते बताते, तो प्लीज़ आप उन चीज़ों को इग्नोर करिएगा और जो हम आपको क्वेश्चंस बता रहे हैं उन्हें समझिएगा, क्योंकि इतनी बताते बताते कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती है कहीं कहीं पे। ठीक है, तो 65 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा सी, 260 करोड़। उसके बाद बात करते हैं 66 क्वेश्चन नंबर की। यदि, यदि 2001 में, यदि 2001 में कंपनी ए और बी का व्यय समान था तो और 2001 में दोनों कंपनियों की कुल आय रुपए 342 करोड़ थी, तो 2001 में दोनों कंपनियों का कुल लाभ कितना था? लाभ इक्वल्स टू व्यय आय माइनस व्यय। तो ये फॉर्म आपका फॉर्मूला दिया गया। इसका राइट ऑप्शन जो 66 का राइट ऑप्शन जो होगा वो हम आपको बता दें, इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो सी होगा। ठीक है, 102 करोड़। उसके बाद करें हम लोग 67 की बात। क्वेश्चन नंबर 67, वर्ष 2003 में कंपनी ए का व्यय 200 करोड़ था और दो, 2003 में कंपनी ए की आय दो हज़ार, दो हज़ार छः में उसके खर्च के समान थी। 2006 में कंपनी ए की आय क्या थी? तो ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 67 का जो राइट ऑप्शन है वो है बी, 464 करोड़। ठीक है, 67 का जो राइट ऑप्शन है वो बी है, 464 करोड़। उसके बाद बात करें हम लोग 68 की, क्वेश्चन नंबर 68। जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को ख़त्म करें। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर, अ, 68 में आप लोग देख सकते हैं कि, अ, जजिया फिर से लगाने वाले मुगल शासक का नाम लिखिए। तो क्वेश्चन नंबर 68 का जो राइट ऑप्शन है वो है बी, ठीक है, औरंगजेब। क्वेश्चन नंबर 69 की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित में से किसे अंग्रेजों द्वारा शुरू किए गए सबसे महत्वपूर्ण योगदानों में से एक माना जाता है। ठीक है, तो 69 का जो राइट आंसर है वो है बी, रेलवे को। ठीक है, ये अंग्रेजों द्वारा शुरू किया गया। क्वेश्चन नंबर 70 की बात करें, यहाँ पे लिखा है पंचतंत्र की कथाएं किसके द्वारा लिखी गई थीं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो क्वेश्चन नंबर 70 का राइट आंसर होगा वो होगा सी, विष्णु शर्मा के द्वारा। ठीक है, वहीं अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 71 की, तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे लिखा है गौतम बुद्ध ने सारनाथ में अपना पहला उपदेश डैश में दिया था। तो इसका राइट ऑप्शन जो होगा 71 का वो होगा बी। ठीक है, धम्म चक्र प्रवर्तन मुद्रा। वही अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर अब किसकी, 72 की। ठीक है, निम्नलिखित में से किस शासक के दरबारी कवि हरिसेन थे? तो 72 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा बी, समुद्रगुप्त के। ठीक है, तो अब बात करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 73 की। तो यहाँ पे लिखा है कि 1930 में महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का कारण था। तो इसका राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा ए, ठीक है, नमक कानून तोड़ने के लिए दंडी मार्च, ठीक है, इसका राइट आंसर ये है। उसके बाद हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 74 की। तो इसमें लिखा है कि निम्नलिखित में से कौन सा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का परिणाम था, ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो रहेगा वो डी रहेगा, ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्तियों को ब्रिटिश क्राउन में हस्तांतरित कर दिया, ठीक है, इसका राइट आंसर ये है। उसके बाद हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 75 की। तो यहाँ पे आप लोग ये रीड कर सकेंगे कि लिखा है निम्नलिखित में से कौन पृथ्वी का सबसे बड़ा अंतःस्थलीय जल निकाय है। तो क्वेश्चन नंबर 75 का जो राइट ऑप्शन है वो है ए, ठीक है, कैस-, कैस्पियन सागर, ठीक है, कैस्पियन, कैस्पियन सागर, सॉरी थोड़ी हिंदी पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, तो आप लोग समझ सकते हैं, आप लोग पढ़िए, बाई चांस कहीं कहीं पे मिस्टेक हो जाती है। क्वेश्चन नंबर 76 की अगर हम लोग बात करें तो आप लोग देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत का पहला भारतीय गवर्नर जनरल था। पानी पी ले, सॉरी। तो क्वेश्चन नंबर 76 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ए, सी राजगोपालाचारी, ठीक है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 77 की। यहाँ पे लिखा है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा बर्मा को भारत से अलग किया गया था, ठीक है, तो इसका राइट आंसर जो क्वेश्चन नंबर 77 का राइट ऑप्शन होगा वो होगा डी, भारत सरकार अधिनियम 1935 के माध्यम से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 78 की बात करें तो यहाँ पे आप लोग देखें भारत को ब्रिटिश नियंत्रण से मुक्त कराने के लिए भारतीय राष्ट्रीय सेना आईएनए का संगठन किसने किया। तो इसका 77 का 78 का जो राइट आंसर होगा वो होगा डी, ठीक है, रास बिहारी बोस ने। उसके बाद हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 79 की। तो यहाँ पे आप लोग ये रीड कर सकेंगे। क्वेश्चन नंबर 79 लिखा है सागौन के जंगल भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में पाए जाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर होगा 79 का वो होगा बी, ठीक है, मध्य प्रदेश के जंगलों में पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 80 की बात करें अगर हम लोग तो हम लोग देखेंगे कि लिखा है सामान्य वर्षों में अचानक वृद्धि हो जाती है और कई दिनों तक लगातार जारी रहती है, इसे मानसून प्रस्फोट कहा जाता है, ठीक है। इसका राइट आंसर जो होगा वो ए होगा, ठीक है, इसे कहा जाता है प्रस्फोट, फटना। क्वेश्चन नंबर 80 का जो राइट ऑप्शन है वो है ए। उसके बाद हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 81 की, तो यहाँ पे आप लोग रीड कर सकेंगे कि लिखा है जी एम टी के पूर्ण रूप क्या है। तो आप लोग ये जानते हैं कि इसका जो ऑप्शन राइट होगा वो होगा बी, ग्रीनविच मीन टाइम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 82 की बात करें तो यहाँ पे लिखा है प्रति 1000 लोगों पर जीवित जन्मों की वार्षिक संख्या को किस नाम से जाना जाता है? तो 82 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, क्रूड, जिसे कि अशोधित भी कहा जाता है, क्रूड जन्म दर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 82 के बाद क्वेश्चन नंबर 83 की बात करें हम लोग, तो यहाँ पे आप लोग ये रीड कर पाएंगे कि लिखा है उन्नीस सौ उनहत्तर में कितनी प्रमुख निजी बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर 83 का जो राइट आंसर होगा वो होगा सी, ठीक है, 14 बैंक होगा, 14 बैंक होगा, ठीक है। वही बात करें अगर हम लोग क्वेश्चन नंबर 84 की, तो यहाँ पे आप लोग रीड करेंगे 1991 के आर्थिक सुधारों के बाद डैश उद्योग विशेष रूप से सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित थे। तो इसका राइट आंसर जो होगा 84 का वो होगा बी, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, परमाणु ऊर्जा उत्पादन। क्वेश्चन नंबर 85 की अगर हम लोग बात करें तो आप लोग देख सकेंगे यहाँ पे लिखा है, पहले तो खाली जगह दी गई, यहाँ पे आंसर आपको फिल करना है। योजना आयोग के अंतिम उपाध्यक्ष थे, तो कौन था इसका अंतिम उपाध्यक्ष? तो इसका option number D correct answer है, श्री मोंटेक सिंह अहलूवालिया, ठीक है, ये इसका राइट आंसर है। 86 की अगर हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 86 की, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत का सबसे बड़ा नियोक्ता है? तो क्वेश्चन नंबर 86 का जो राइट ऑप्शन है वो है डी, प्राथमिक क्षेत्र, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 87 की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित में से किस राज्य को हरित क्रांति के लिए भारत में आरंभ स्थल के रूप में चुना गया था? तो इसका राइट आंसर जो 87 का होगा वो होगा डी, पंजाब को, ठीक है। थोड़ा जल्दी जल्दी बताने की कोशिश सब कर रहे हैं, ठीक है, 87 का डी। उसके बाद करें हम लोग 88 की, क्वेश्चन नंबर 88, इसमें लिखा है निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को के हितों का संरक्षण के लिए, इसका जो अनुच्छेद बताना है वो 88 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, अनुच्छेद 29, ठीक है। ये हमने आपके लिए सारे आंसर्स को एनालाइज किया है, क्वेश्चंस के जितने भी क्वेश्चंस हैं सबको फाइंड किया उनके आंसर्स को। क्वेश्चन नंबर 89 की बात करें, ठीक है, जितने भी UPSSSC के ट्रिपल एस सी ये Pet हो रहा है, UPSSSC के PET, UP triple S C PET जो पेपर्स हो रहे हैं, इनके सारे क्वेश्चन पेपर्स के हम आंसर्स को एनालाइज करेंगे और हर एक क्वेश्चन पेपर पे वीडियो बनेगी, तो आप लोग उन वीडियो को भी देखिएगा, ठीक है। तो क्योंकि इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं तो आपको समझ में आएंगे, और जितने भी विद्यार्थी हैं जिनके भी पेपर चल रहा है या होने वाला है तो वो लोग भी हमारे वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि उनके क्वेश्चन पेपर को भी हम एनालाइज करके सारे क्वेश्चंस के आंसर को बताएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 89 की बात करें देखें तो बयालीसवें संशोधन के माध्यम से संविधान में कौन सा नया डीपीएसपी राज्य नीति के निर्देश सिद्धांत जोड़ा गया? तो 89 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता, ठीक है। उसके बाद बात करें क्वेश्चन नंबर 90 की, तो यहाँ पे लिखा है निम्नलिखित में से कौन से मौलिक कर्तव्य हैं? ठीक है, मौलिक कर्तव्य के बारे में पूछा गया तो क्वेश्चन नंबर 90 का जो राइट आंसर होगा वो डी। ये सभी हैं, आप रीड कर सकते हैं कि वैज्ञानिकों दृष्टिकोण और मानवाद मानववाद विकसित करना, सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा करना, भारत की संप्रभुता, अखंडता और एकता का रक्षा करना। ठीक है, तो ये सभी अंश के राइट आंसर्स हैं। उसके बाद हम लोग बात करें क्वेश्चन नंबर 91 की। देख रहे हैं आप लोग, हम लोग बस खत्म करने वाले हैं जितने क्वेश्चंस थे। क्वेश्चन नंबर 91 की बात करें तो लिखा है सभी अम्लों में समान तत्व है, तो इसका राइट ऑप्शन जो है वो बी है, हाइड्रोजन। ठीक है, इसका राइट आंसर है। वही क्वेश्चन नंबर 92 की बात करें तो यहाँ पे लिखा है कि नॉन स्टिक खाना पकाने के बर्तन डैश से लेपित होते हैं, तो टेफ्लॉन इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 93 की बात करें, यहाँ पे ये लिखा है अनुच्छेद 245 के अनुसार सांसद का कार्य है, क्या कार्य है इसका? तो क्वेश्चन नंबर 93 का जो राइट ऑप्शन है वो ए, ठीक है, कानून बनाना। वही बात करें हम लोग क्वेश्चन नंबर 94 की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा है सरकारी आयोग निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, तो इसका राइट ऑप्शन जो 94 का रहेगा वो होगा बी, केंद्र और राज्य संबंध। ठीक है, वही बात करें हम लोग क्वेश्चन नंबर 95 की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा है प्रकाश वर्ष डैश एक माप है, तो माप क्या है? तारकीय दूरी। Question number option number C इसका राइट आंसर है। ठीक है, 95 का 95 हो गए हैं। उसके बाद हम बात करते हैं 96 का, ये क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 96 जो है इसका राइट आंसर जो रहेगा वो रहेगा डी, 7.9। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 97 की बात करें तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 97 का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा बी। 97 का राइट आंसर क्या रहेगा? बी, 5%। ठीक है, उसके बाद हम लोग बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 98 की, तो यहाँ पे आप रीड कर सकेंगे कि क्वेश्चन नंबर जो 98 है इसका लिखा है निम्नलिखित में से कौन सबसे बुद्धिमान स्तनधारी है, तो इसका राइट आंसर जो है वो डॉल्फिन है, ये तो आप लोगों ने काफ़ी पढ़ा होगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है 98 का। ठीक है, उसके बाद बात करें हम लोग 99 की, पौधों का विकास किससे प्रभावित होता है, तो इसका राइट आंसर जो रहेगा 99 का वो रहेगा डी। ठीक है, प्रकाश की गुणवत्ता, मात्रा और अवधि, इसका ये राइट आंसर है। वही बात करेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर 100 की, तो यहाँ पे लिखा है प्रश्न नंबर सवा, दिए गए बिंदु जैसे कि ये लिखा है four upon nine, five upon seven, eleven upon thirteen, thirteen upon seventeen, तो इनमें सबसे बड़ा कौन सा है, तो इनमें जो सबसे बड़ा रहेगा इसमें जो हंड्रेड का क्वेश्चन नंबर हंड्रेड है इसका राइट ऑप्शन जो होगा वो सी होगा, इलेवन अपॉन थर्टीन, ये सबसे बड़ा है। ठीक है, तो ये आप यहाँ देख सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। बाई चांस कहीं पे अगर मिस्टेक हुई हो बोलने वोलने में तो आप प्लीज़ उसे इग्नोर करिएगा, और शायद आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो।
तो प्लीज़ आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और भी जितने ये UPSSC के ट्रिपल UPSSSC के Pet जो exam ही हो रहे हैं तो इन सारे क्वेश्चन पेपर्स की हम answer key लेके आएंगे, वीडियो बनाएंगे, तो आप उन वीडियो को ज़रूर देखिएगा, ठीक है। तो आप वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ठीक है, जिससे आगे आने वाली कोई भी अपडेट हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो यही थी आज की answer key और इम्पॉर्टेंट वीडियो। उम्मीद करते हैं आप लोगों को अच्छी लगी होगी। Thank you.